नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल मैं और मेरी दुनिया में स्वागत है। आज मैं बाण माता जी के मंदिर जा रही थी तो मैंने सोचा कि चलो आज आप लोगों को भी मैं मंदिर के दर्शन कराती हूँ। बाण माता जी के मंदिर जा रहे हैं तो चलिए बाण माता जी के मंदिर चलते हैं। इससे पहले आपने मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन का बटन ज़रूर क्लिक करें ताकि मैं जो भी इन्फॉर्मेशन डालूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन द्वारा आपको मिले। बाण माता का जो मंदिर है वो जोधपुर से पैंतीस किलोमीटर दूर है और मुझे यहाँ से जोधपुर से वहाँ जाने में करीब पैंतीस से चालीस मिनट लग जाते हैं। अगर ट्रैफिक नहीं हो तो पैंतीस चालीस मिनट आराम से लग जाते हैं। और ये देखिए हम आ गए हैं गांव में, और गांव में जब तक गाय बकरी भेड़ें नहीं मिले तो पता कैसे लगे कि गांव है। ये देखिए बाण माता जो है इन्होंने बाण बाणासुर करके एक दैत्य था उसका उन्होंने व्रत किया था, इसलिए इनका नाम बाण माता रखा। और बाण माता ये जो मंदिर है बाण माता का, ये भवाद और उजलिया गांव के बीच में पड़ता है। और बाण माता के जो है ये सिसोदिया और गहलोत वंश की कुलदेवी भी हैं। और बाण माता को बयान माता, बयानी माता ऐसे ये भी इसी के नाम से भी पुकारा जाता है। और ये देखिए हम मंदिर के परिसर में पहुंच चुके हैं। और ये देखिए ये पहाड़ी दिख रही है ना, इसके नीचे मंदिर है। और इधर देखिए सब बाहर से मैं आपको इसका नज़ारा दिखा रही हूँ। ये इस तरह से दिखता है यहाँ मंदिर। बहुत सुकून लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है, इतनी भीड़ भाड़ भी नहीं है। और चलिए मंदिर के अंदर चलते हैं। बाण माता जी का मंदिर, माता की जय। ये देखिए मंदिर के लिए हम चले। बाण माता के मंदिर की जो इतिहास जो मैंने पढ़ा उसके हिसाब से इनका जो मंदिर है वो चित्तौड़गढ़ में है। और चित्तौड़गढ़ से भी पहले क्या है, इनका गिरनार गुजरात में स्थित था। और हुआ यूँ कि जो गुजरात की जो राजकुमारी थी वो बाण माता की बहुत ही परम भक्त थी और उन, उनकी शादी चित्तौड़ के महाराणा से हुई थी। तो उनने शादी के बाद बाण माता भी उनके साथ चित्तौड़गढ़ पधार गई और वहाँ स्थित हैं। वैसे गिरनार में भी उनका मंदिर अभी तक है। और ये देखिए जोत जल रही है, ले लीजिए जोत। और हमेशा मंदिर बड़ी श्रद्धा से आना चाहिए, श्रद्धा से ही हर काम करने चाहिए। और ये देखिए मंदिर, यहाँ पे मन्नत की चुनरियाँ बांधी हुई हैं। और ये जो आपको पहाड़ दिख रहा है ना, इसके नीचे मंदिर है। ये दिख रहा है पूरे पहाड़ के नीचे, इसके नीचे मंदिर है। और ये जो कमरा दिख रहा है ना, इसके अंदर बहुत चूहे और चमगादड़ हैं। और ये गुफा है, कहते हैं ये इस गुफा के थ्रू जो है माता जी ने प्रवेश किया था। और जहाँ माता जी हों वहाँ उनका वाहन नहीं हो तो वहाँ शेर भी है। ये देखिए, और सामने दिख रहा है ना मंदिर, माता जी मंदिर। और यहाँ एक हवन कुंड बना है जिसमें लोग नारियल और चढ़ाते हैं तो उसका इधर आहुति भी देख के जाते हैं।
हाँ, चलिए मंदिर प्रवेश द्वार प्रवेश करें तो सबसे पहले मंदिर पूजने वाले गणेश जी का भी होना बहुत ज़रूरी है। तो सर्वप्रथम पूजने वाले गणेश जी को हम प्रणाम करते हैं। ये देखिए, ये मंदिर में प्रवेश कर लिया। ये माता जी की मंदिर है। जैसे मैंने बोला आपको यहाँ के लोगों के हिसाब से कि ये मंदिर जो है माता जी ने खुद ने स्वयं प्रकट होके बनाया था। इस पहाड़ के नीचे गुफा द्वारा स्वयं प्रकट हुई थी और बनाया था। लास्ट में मैं एक जने की क्लिपिंग भी दिखाऊंगी जिसमें वो उन्होंने बताया था, मारवाड़ी में है इसलिए मैं हिंदी में बता रही हूँ कि उनके स्वयं प्रकट हुई थी और उन्होंने खुद ने बनाया था। और ये सौ साल से भी ज़्यादा पुराना है मंदिर है। ये देखिए सौ साल से भी ज़्यादा पुराना मंदिर है और चमत्कारी मंदिर है। यहाँ पे जब भी मैं आई हूँ, छः सात बार आई हूँ, जब भी भी आई हूँ यहाँ के लोगों से मेरी बात हुई, जो भी मेरे को श्रद्धालु मिला उनसे मैंने पूछा तो उन्होंने बोला हमारी तो मन्नत पूरी हुई है। तो अगर लोग बड़े उससे बोलते हैं कि हमारी मन्नत पूरी हुई है तो माता की तो है ही। और मेरे को भी बहुत अच्छा लगा और मैं जब आई हूँ मेरे को बहुत बहुत ही अच्छा लगा है। देखिए माता को प्रणाम कीजिए आप लोग भी। और चलिए बाहर चलते हैं। ये देखिए पहाड़ के नीचे था तो नीचे होके करना पड़ा। और ये देखिए यहाँ से बाहर से ये ऐसा दिखता है। ये देखिए ये गुफा है ना जिससे माता जी प्रकट हुई। इन लोगों की धारणा है कि इधर से निकलो, नीचे से निकलते हैं तो मन्नत पूरी होती है। तो यह श्रद्धालु इनकी अपनी श्रद्धा से इसके अंदर जाते हैं इस गुफा और इस गुफा के अंदर से निकलते हैं। और ये देखिए पहाड़ है, यहाँ पे पहाड़ से ऊपर जाने की सीढ़ियाँ बनी है। तो चलिए मैं मैंने सोचा चलो आपको भी यहाँ से ऊपर का नज़ारा दिखाऊं। ये देखिए ऊपर से ये ऐसा दिखता है। मा, ये माता का मंदिर नीचे वो पहाड़ के नीचे है और ये ऊपर से इससे आपको पहाड़ से ये नज़ारा ऐसे दिखता है। कितना सुंदर दिखता है, बहुत ही अच्छा। ये देखिए, और ये सफ़ेद सीढ़ियाँ दिख रही है ना आपको, सफ़ेद सीढ़ियाँ एक सफ जाती है ऊपर, एक सफ़ेद सा कमरा बना है उसके अंदर माता की जोत बनती है। मैं वहाँ तक जा नहीं पाई। और यहाँ पे पत्थर पड़े हैं, यहाँ सात ग्यारह इक्कीस पत्थरों से लोग जो भी श्रद्धालु आते हैं वो मकान बनाते हैं और कहते हैं इससे मन्नत पूरी होगी। और वैसे मैंने ये कहीं ज़्यादातर माता के मंदिरों पे देखा है, हिमाचल में जाते हैं तो वहाँ ज़्यादातर ऐसी चीज ऐसे मंदिर से पत्थर से मकान बनाने का देखा और मैंने भी कहीं कई जगह बनाए हैं। और ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, लग रहा है ये रेगिस्तान रेगिस्तान है। लोगों को जो बाहर के व्यूअर्स हैं, जो राजस्थान के बाहर के हैं, उनको लगता होगा रेगिस्तान में मिट्टी मिट्टी है। देखिए हमारे यहाँ कितनी हरियाला है, हरियाली है। ये देखिए ये हमारा राजस्थान है, जोधपुर के पास है ये स्थित है ये गाँव, पैंतीस किलोमीटर दूर भवाद और उजलिया गांव के बीच में। तो देखिए चलिए नीचे चलते हैं और आप लोग मेरे को प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा आपको कैसा लगा। और माता का मंदिर है, श्रद्धा से देखिए, शायद आपकी भी कोई मनोकामनाएं पूरी हो जाए। देखिए कितना बढ़िया दिख रहा है। और माता के मंदिर में कबूतर भी अपना दाना चूग रहे हैं और ये लोग बैठे हैं। और जैसे माता के मंदिर में देखिए गाँव के स्टाइल में यहाँ पे इन्होंने दुकान लगा रखी है। और यहाँ पे बाहर चलते हैं, एक जना है उससे मैं पूछती हूँ कि यह मंदिर कितना पुराना है और कब।
नहीं तो ये कितना साल पुराना है मंदिर? सत्तर से ऊपर?
मंदिर सत्तर से ऊपर है सर।
आप सत्तर साल के हो?
मैं सत्तर साल।
तब से है?
हाँ, जब से है।
और
हमारा हमारा दादा भी कहता है, हमारा परदादा भी कहता है।
मतलब तो परदादा मतलब सौ साल पुराना होगा।
हाँ, मंदिर सौ साल ज्यादा अमीन कोई इतिहास नहीं कहा कितना साल रही है वो।
हाँ, और ये नाम क्या कहते हैं जो आप क्या कह रहे थे कि ये माता जी खुद प्रकट हुई मंदिर के?
अपना आप माता जी बनवायो, कोई कारीगरों मजदूरों कोई आदमी नहीं बनवायो, अपना आप ही बनवायो।
अच्छा
माता जी खुद ही प्रकट हो जा।
अच्छा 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 अच्छा।
माता जी अपने चित्तौड़ू आयोड़ा माता जी, माता जी चित्तौड़ बौण माता, बौण माता चित्तौड़ आया।
हाँ, वो चित्तौड़ से है बाण माता। हाँ चित्तौड़, हाँ। और ये जो एक छोटी सी गुफा बनाई है वो क्या है?
वो पहली इन गुफा में रहता माता जी।
अच्छा अच्छा अच्छा, ओके ओके, ठीक है ठीक।
बात छोटी सी बारी है निशा, तो बारी रे मुँह निकले बगैर नहीं बारी में बाग बाकर मुँह बारी खोड़ पर हम जान बिराजमान।
हाँ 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 हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा, तो आप पास में ही रहते हो, पास के गांव में ही हो?
ऐसी बात। मैं बहुत गांव में हूँ, अटू अटू चार किलोमीटर मैं इधर आया कर रोड सफाई करने वाला।
हाँ, चार किलोमीटर। अच्छा। आ, जल्दी ही मिलती हूँ आपको अपने दूसरे वीडियो में अच्छी सी रेसिपी लेके। जब तक के लिए शब्बा खैर, बाय बाय, राम राम, अपना ध्यान रखिए, धन्यवाद।